You know that 1 by 7 is, ठीक है, अभी हमने देखा था, पहले भी दिवाइट भी गरा था, 0.142857, can you predict what the decimal expansions of 2 by 7, 3 by 7, 4 by 7, 5 by 7, 6 by 7 are without actually doing the long division, if so how? तो अभी तो बात करी दिया हमने एक्जाम्पल में, कि अगर ये 1 by 7 और 2 by 7 का value निकालना बहुत आसान है, ये तो सारे क्या है, ये double है, ये double कर देंगे, ये triple है, इसको 3 से multiply करके आ जाएगा, इसको 4 से multiply करके आ जाएगा, 5 से आ जाएगा, 6 से multiply करके आ जाएगा, तो easy है, तो 2 by 7, चा हो जाएगा, 2 by 7 ब्लॉक आएगा, multiply कर होगे, 7 ब्लॉक आएगा, 27 जा 14, carry 1, 2, 5 जा 10, 1, 11, carry 1, 2, 8 जा 16, 1, 17, carry 1, 2, 2 जा 4, 1, 5, no carry, 2, 4 जा 8, 1, 9, and 2 जा 2, ये ब्लॉक आपको मिलेगा, फिर इसी तरह से 3 ब्लॉक आपको मिलेगा, फिर इसी तरह से 3 ब्लॉक चा कर 25 जा 15, 2, 17, carry 1, 3, 8 जा 24, and 1, 25, carry 2, 3, 2 जा 6, and 2, 8, no carry, 3, 4 जा 12, 2, 1 carry, 3, 3 जा 3, and 1, 4, तो ये आपको मिलेगा, क्या है, इसी तरह से 4 ब्लॉक आपको मिलेगा, इसी तरह से 4 ब्लॉक चा कर सकते हैं, नहीं तो उसका 4 तेम्स कर लो, एक ही बात है, 4 बाइ 7, 4 जा 28, carry 2, 4, 5 जा 20, 2, 22, carry 2, 4, 8 जा 24, and 2, 26, carry 2, 4, 2 जा 8, 2, 10, 0, carry 1, 4, 4 जा 16, 1, 15, carry 1, 4, 1 जा 4, 1, 5, पिर 5 बाइ 7, अब आगे के एक्जाम्पल्स आप लोग कर सकते हैं, यह आप लोगों के लिए छोड़ दिया, 5 बाइ 7 और 6 बाइ 7 गरबर करके देखिए, ठीक है, 5 तैम्स करना है इसका, और 6 तैम्स करना है, आप लोगो, यह दिसकलिया!